दोस्तों, इस बार आपके सिलेबस में एक सॉन्ग को ऐड किया गया है जिसका नाम है Pipa Song. ये Robert Browning के वर्क पीपा पासेस, जो कि एक वर्ड्स ड्रामा है, उसमें एक सॉन्ग है, पीपा नाम की लड़की ने इस सॉन्ग को गाया है। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस सॉन्ग को पढ़ना जितना इंपॉर्टेंट है, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि इसके कॉन्टेक्स्ट को जान लिया जाए। मतलब हमें इस सॉन्ग को पढ़ने से पहले यह समझना पड़ेगा कि यह सॉन्ग लिखा क्यों था Robert Browning ने। चलिए, बड़ी कमाल की वीडियो होने वाली है, चलिए शुरू करते हैं। इस पीपा पासेस को Robert Browning के बेल्स एंड प्रोमीग्रेनेट्स नाम की सीरीज में पब्लिश करवाया गया था। ये मैं आपको बता देता हूं, एक वर्ड्स ड्रामा है दोस्तों। वर्ड्स ड्रामा का मतलब क्या होता है, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगा। ऐसा ड्रामा जो पोएटिक फॉर्म में लिखा जाता है, मतलब पोएट्री की तरह जिसको लिखा जाता है। उसमें एक पीपा नाम की लड़की है जो 12 साल की, चौदह, बारह या चौदह साल की लड़की है, एक सिल्क मिल में काम करती है। मिल मतलब फैक्ट्री टाइप से, और पूरा साल वो काम करती है। दोस्तों, मैं आपको इस सॉन्ग का कॉन्टेक्स्ट बता रहा हूं जो आपको एग्जाम में बड़ा काम में आएगा। तो एक लड़की है पीपा नाम की, जो एक मिल में काम करती है और वो एक सॉन्ग गाती है, और उस सॉन्ग को हमारे सिलेबस में ऐड किया गया है जिसका नाम है Pipa's Song. इसे 1841 में पब्लिश करवाया गया था। कमर्शियली तो पता नहीं, लेकिन क्रिटिकली बड़ी अटेंशन मिली थी इसको। तो मैंने आपको बताया कि एक 14 साल की लड़की है जो एक सिल्क मिल में काम करती है, पूरा साल वो काम करती है, एक भी छुट्टी उसको मिलती नहीं है, सिर्फ साल में एक दिन उसको छुट्टी मिलती है न्यू ईयर वाले दिन, न्यू ईयर नए साल वाले दिन, जिस दिन भी वो घूमती रहती है, भटकती रहती है और अपना सॉन्ग गाती है। जहां से भी वो पास करती है वहां पर लोग अपने कामों में लगे रहते हैं, जब उसका गाना सुनते हैं तो सोच में पड़ जाते हैं। पहले मैं आपको ये सॉन्ग पढ़ के सुना देता हूं, ज्यादा लंबा नहीं है, 4 लाइनों का सॉन्ग है दोस्तों। ये सॉन्ग है the years at the spring, the days at the morn, mornings at seven, the hill sides dew pearled, the larks on the wing, the snail on the thorn, God's in his heaven, all right with the world. ये वो सॉन्ग है जिसमें एक लड़की गाना गा रही है कि स्प्रिंग का मौसम है, मॉर्निंग का मतलब सुबह का टाइम है, सुबह के 7 बज रहे हैं और हिल साइड पर ड्यूज यानी कि ओस की बूंदें ऐसी लग रही है जैसे पर्ल, पर्ल मतलब मोती होते हैं ना, और लार्क, लार्क मतलब एक टाइप का बर्ड होता है जो जिसके पंखों की बात की गई है। एक स्नेल, स्नेल मतलब एक टाइप का जानवर होता है, आपने देखा होगा इस टाइप का, जो कांटों पर चल रहा है, और गॉड जो है वो ऊपर से हमें देख रहे हैं, all right with the world, सब कुछ सही है पूरी दुनिया में। अब दोस्तों देखने में तो सिंपल सा छोटा सा सॉन्ग है, मैं आपको इसका डीप मीनिंग समझाने की कोशिश करता हूं। अब मैं थोड़ा इस सॉन्ग का मेन आइडिया समझाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों यहां पर Robert Browning ने एक बच्ची के बारे में बताया जो 14 साल की है, सिल्क मिल में काम करती है, वो अनाथ है, उसकी लाइफ मिजरीज से भरी हुई है, घंटों तक उसको काम करना पड़ता है, उसको साल में सिर्फ एक ही छुट्टी मिलती है न्यू ईयर वाले दिन, जिसमें भी वो घूमती है और गाती रहती है। आज जहां से भी वो पास होती है वहां पर लोग उसको देखते हैं, उसका गाने की आवाज सुनते हैं, ठीक है। अब यहां पर ये छोटी सी बच्ची हमें ये सिखाती है कि लाइफ में कितनी भी प्रॉब्लम्स हो, कितनी भी मिजरीज हो, कितनी भी तकलीफ हो, लेकिन फिर भी गॉड कहीं ना कहीं हमारे साथ में है। देखो विक्टोरियन एज में ये मिल्स में बच्चों से काम करवाना, फैक्ट्रीज में बच्चों से काम करवाना बहुत ही कॉमन सी चीज थी।
मतलब उस टाइम की मिजरीज को यहाँ पर Robert Browning बताने की कोशिश कर रहे हैं। आपको लग रहा होगा कि एक छोटी सी बच्ची के माध्यम से सिंपैथी बटोरने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों ये सच्चाई थी उस टाइम की। उस टाइम पे बच्चों से इसी तरह से काम करवाया जाता था, घंटों तक काम करवाया जाता था और उस चीज पर कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं। इस छोटी सी बच्ची के जरिए हमें Robert Browning ने यह दिखाने की कोशिश की है कि ये चौदह साल की है, चौदह साल उम्र क्या होती है, फिर भी ये कहती है कि चीजें वैसी की वैसी है। स्प्रिंग का मौसम है, बर्ड्स आसमान में उड़ रहे हैं, एक स्नेल है जो कांटों पर चल रहा है। यहां पर स्नेल को कांटों पर चलता हुआ यह दिखाने की कोशिश की है कि सिर्फ इंसान ही नहीं, जानवर, एनिमल्स, इंसेक्ट, इंसेक्ट और बर्ड्स, इन सब की लाइफ भी मिजरीज में है। सिर्फ एक इंसान की लाइफ मिजरी में नहीं है, लेकिन फिर भी जिंदगी तो चलती रहती है, जिंदगी कौन रोक लेता है। तो भगवान हमेशा हमारे साथ में है, भरोसा रखो। ये छोटी सी बच्ची ये सॉन्ग गाकर हमें सिखाती है। उम्मीद करता हूं आपको ये पोएम समझ में आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।